आज हम लोग करने वाले हैं एक online video editor का रिव्यू जो कि अभी अवेलेबल है काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे और Lifetime Deal के ऊपर भी। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स की बात करता रहता हूँ इस चैनल के ऊपर। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक online video editor के बारे में फॉर कंटेंट क्रिएटर्स जिनको एक ईजी टू यूज़ ऑप्शन चाहिए बिना कुछ ज़्यादा हेडेक के कि सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हैं फिर वो पीसी में इंस्टॉल हो रहा है, उसको इंस्टॉल करो, अपडेट करते रहो, वो सारा हेडेक नहीं चाहिए आपको। तो उसके लिए एक ऑनलाइन वीडियो एडिटर्स होते हैं कि सीधे वेबसाइट पे नाम डालो and then start your editing बिना कुछ सॉफ्टवेयर के हेडेक के। आज एक ऐसा ही सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है Illusto. ये अभी फ़िलहाल Appsumo पर अवेलेबल है। इसकी अगर मैं रेगुलर प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो ये स्टार्ट होता है, वैसे फ्री से भी स्टार्ट हो जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको वाटरमार्क मिलेंगे। एंड यहाँ पे दो प्लान है, एसेंशियल एंड बिजनेस, जिसकी यहाँ पे प्राइसिंग थ्री थाउजेंड के अबव से स्टार्ट हो जाती है। Appsumo deal के बारे में बात करूँ तो इनके एट प्रेजेंट यहाँ पे दो प्लान है, टीयर वन और टीयर टू। टीयर वन यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है डॉलर ट्वेंटी नाइन से, जहाँ पर आप लोग ट्वेंटी प्रोजेक्ट्स को एक्सपोर्ट कर सकते हो, थर्टी इमेजेस मिल जाती है एंड ट्वेंटी जी बी की स्टोरेज है, टेन प्रीमियम स्टॉक लाइब्रेरी। और जो टीयर टू वाला प्लान है वो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा है क्योंकि अनलिमिटेड प्रीमियम स्टॉक लाइब्रेरी की इमेजेस मिल जाती है। So if you are going to use images in your videos तो ये काफ़ी काम का हो जाता है एंड स्टोरेज भी ज़्यादा है और ऑटो सबटाइटल्स भी मिल जाते हैं, प्लस यहाँ पर रेडी टू यूज़ टेम्पलेट्स भी हैं। तो लाइसेंस टीयर टू ज़्यादा है, लेकिन अगर आप लोग बेसिक हो, ज़्यादा बजट नहीं है तो टीयर वन के साथ भी जा सकते हो। मैंने यहाँ पे टीयर वन प्लान की यूज़ किया है to show you how it works. Now हम लोग चलते हैं इसके video editor स्क्रीन के ऊपर, देखते हैं कि ये कैसा है। जैसे ही आप लोग लॉगिन करोगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। You can create your project from here and then यहाँ पे हम लोग रेशियो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर हॉरिजॉन्टल चाहिए जैसे यूट्यूब के लिए तो सिक्सटीन इस टू नाइन वाला है। अगर आपको वर्टिकल चाहिए for Instagram reels, YouTube short तो ये वाला है। यहाँ पर मैंने दो प्रोजेक्ट्स बना दिए हैं इस तरह से। एक ही वाला है हमारा vertical project and demo demo project में यहाँ पे हॉरिजॉन्टल वाला है। तो मैं यहाँ पर इसको खोलता हूँ। Let's open this up. मैं यहाँ पर इसको फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूँगा ताकि आपको भी एक रफ आइडिया मिल जाए कि कितनी देर में ये लोड हो रहा है। तो यहाँ पर ये लोड हो चुका है। पहले मैं आपको यहाँ पर इसका user interface बता देता हूँ ऑफ this application. तो ये जो इंटरफेस है ये अगर आपने कोई भी video editor यूज़ किया होगा उसके जैसे ये काफ़ी ईजी टू यूज़ है। यहाँ पर लेफ्ट हैंड कॉलम में आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, टेक्स्ट के, स्टिकर, ट्रांजिशन, filters, जो भी आपको एड ऑन्स ऐड करना है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। नीचे यहाँ पर टाइमलाइन है, जैसे कि अगर आपने अगर कभी कोई भी एडिटर वगैरह यूज़ किया होगा तो टाइमलाइन उसकी ऐसी ही होती है। जैसे फ़िलहाल मैं अगर आपको फाइनल कट प्रो भी खोल के बताऊंगा अपना तो उसकी भी ऐसी ही रहेगी। एंड then यहाँ पर बीच में ये आपका प्रीव्यू पैनल हो गया, अगर आपको स्पीड वगैरह बढ़ानी है वो यहाँ से कर सकते हो, तो वो यहाँ पर बीच में आ जाता है हमारा। और ये बीच का आपका बार रहता है मीडिया का, और जो भी यहाँ पर आप लोग ऑप्शन सिलेक्ट करते हो वो ऑप्शन से यहाँ पर आपको बीच में दिखाता है कि क्या-क्या चीज़ें हैं। And this is Final Cut. Final Cut का भी ऐसे ही बेसिकली रहता है। यहाँ पर नीचे आपको टाइमलाइन मिल जाती है, लेफ्ट हैंड कॉलम्स पे ये रहते हैं एंड राइट पे वैसे प्रॉपर्टीज़ वगैरह मिल जाती है, बट मेजरली वैसा ही है। एंड प्रीमियर प्रो पर भी आपको ऐसा ही मिलेगा लगभग। तो इंटरफेस के मामले में it looks good, it looks professional, अच्छा है, ईजी टू यूज़ भी है। Now let's check out the features that we are having. पहले यहाँ पर मीडिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो मीडिया में जो भी आप लोग यहाँ पर अपलोड करोगे वो सब यहाँ पर आ जाएगा। तो अगर आप लोग कुछ भी यहाँ पर इमेजेस वगैरह अपलोड करते हो, जैसे मैं ये वाली अगर जी I F भी अपलोड कर देता हूँ तो वो भी यहाँ पर आ जाएगी अपलोडिंग, एंड यहाँ पर वो अपलोड हो जाएगी। तो इसी तरीके से जो भी आप लोग म्यूज़िक डालते हो, जो भी वीडियोस डालते हो, वो यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे, वो आपको आपको मिलेंगे मीडिया में। अब अगर मैं इसके स्टॉक कलेक्शन के बारे में बात करूं तो यहाँ पर इमेजेस आपको मिल जाती है, जिसको आप लोगों को मैंने बताया था, जो आपको टेन मिल जाएगी, टेन प्रीमियम इमेजेस। ये जितनी इमेजेस है प्रीमियम वाली है, आप लोग टीयर वन में यहाँ पे टेन यूज़ कर सकते हो, और जो टीयर टू वाला प्लान में उसमें आपको अनलिमिटेड इमेजेस मिल जाएगी फॉर प्रीमियम। तो यहाँ पर अगर आपको ऐड करना हो इसको, you will click here add to media, and then ये आपके प्रोजेक्ट यहाँ पे टाइमलाइन में ऐड नहीं होगा, वो आपके मीडिया पे ऐड होगा। पहले मीडिया पे ऐड होगा and then from media you can add to your timeline, add to track. तो फिर ये आपके ट्रैक और टाइमलाइन पे ऐड हो गया कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसमें एडिट कैसे करना है वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, पहले वीडियोस देख लेते हैं। तो वीडियोस भी सेम ऐसे ही हैं, यहाँ पर आपको कुछ प्रीमियम मिल जाएंगे एंड then बाकी ये फ्री में भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे जो आप लोग यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको ये नहीं चाहिए तो बाकी free stock royalty royalty images, stock photo videos, सबके लिए मैं वीडियोस और आर्टिकल्स बना चुका हूँ, वो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो कि कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड करना है। वहाँ से डाउनलोड करके you can just import it to your media. ऐसे कोई लिमिट नहीं है, बीस जी बी की लिमिट है for a particular for your whole library. तो बीस जी बी के अगर आपके ऊपर हो जाता है तो प्रॉब्लम होगी, नहीं है तो आप लोग डाल सकते हो, डाउनलोड वहाँ से डाउनलोड करके यहाँ पर भी अपलोड कर सकते हो। उस तरीके से यहाँ पर स्टॉक ऑडियो भी है, you can use it, ये प्रीमियम वाली अगेन। एंड कुछ भी यहाँ पर आप लोग सर्च करके for music, S F X सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो अगेन इसको भी ऐड करने के लिए you can you will have to just click add to media. फिर यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, मीडिया पर ऐड हो चुका है। फिर मीडिया में ऐड हो जाने के बाद you can just click add to track और ये म्यूज़िक यहाँ पर ऐड हो जाएगा। मैं यहाँ पर टेक्स्ट ओवरलेस की बात कर लेता हूँ। टेक्स्ट ओवरलेस में हमारे पास ये सारे ऑप्शन रहेंगे। ये पहले यहाँ पर ये लोड होंगे आपके लिए, आपके लिए शायद से लोडिंग में थोड़ा ज़्यादा टाइम ले, मैं इसको पहले यूज़ कर चुका हूँ तो इसका कैशे बन चुका है मेरे वेब ब्राउज़र के ऊपर। तो ये अब यहाँ पर लोड थोड़े फास्ट हो रहे हैं, पहले टाइम जब यूज़ करोगे तो थोड़ा स्लो यूज़ होगा। तो if you want to add something you can just click add to track और यहाँ पर एक कैप्शन ऐड हो चुका है कुछ इस तरीके से। एडिट करने के लिए you can just double click on this इस तरीके से, and then you can enter your caption. This is a demo caption. Font वगैरह यहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हो इफ़ यू वांट टू. ये रहा हमारा, एंड then colour और बेसिक यहाँ पे सारी सेटिंग्स चेंज हो सकती है, अलाइन वगैरह सब यहाँ से आप लोग कर सकते हो। ये आ गया, and then once you can go back to here, play कर दो और ये हमारा कैप्शन आ चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कैप्शन के ऑप्शंस मिल जाते हैं। एनिमेटेड कैप्शंस भी है, थोड़े फंकी कैप्शंस भी है, सारे कैप्शंस मिल जाते हैं। फ्री टेक्स्ट भी है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। And then we have stickers. Stickers मुझे यहाँ पर कुछ खास पसंद नहीं आए, बहुत ही बेसिक से स्टिकर्स हैं, स्टिकर्स अच्छे नहीं लगे। Now coming on to transitions, ये इनके यहाँ पर अच्छे हैं। ट्रांजिशंस ऐड करने के लिए आप लोग इसको दो क्लिप के बीच में ऐड कर सकते हो या क्लिप के बीच में कट लगा के ऐड कर सकते हो। कट ले यहाँ पे जाना है, क्लिप को सिलेक्ट करना है, सी कर दो, एंड then ये हमारा यहाँ पे बीच में कट लग चुका है। इसी तरीके से अगर आप लोग यहाँ पर ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पे जितने भी शॉर्टकट्स है वो दिख जाएंगे। Shortcuts are good, it is working perfectly fine. तो अगर मुझे यहाँ पे कोई भी ट्रांजिशन ऐड करना है, for example lens flare add करना है, तो मैं यहाँ पे ड्रैग कर दूंगा इसको कुछ इस तरीके से। ये यहाँ पर मेरा ऐड हो चुका है। Then I will go back, I will click play and then ये यहाँ पर इस तरीके से ट्रांजिशन ऐड हो चुका है। Next we have is filters. अगर आपको कोई भी फिल्टर लगाना है अपने वीडियो या इमेज के ऊपर, you can just add to track here and then यहाँ पर ये फिल्टर ऐड हो चुका है। और उसके बाद you can just adjust it कि आपको कितना बड़ा ये फिल्टर चाहिए और कितना बड़ा नहीं चाहिए। और इसी तरीके से यहाँ पे लट्स भी अवेलेबल है, कस्टम लट नहीं है लेकिन यहाँ पे बहुत सारे आपको दूसरे लट्स मिल जाएंगे जो कि ऑलरेडी यहाँ पे प्री डिफाइंड एक कलर करेक्शन टाइप का होता है। तो अगर आपको यहाँ पर जैसे ऑरेंज शेडो चाहिए या स्काई ब्लू वाला चाहिए, you can just drag it here और यहाँ पर आपका कस्टम लट बन जाएगा। तो ये इस तरीके से है। फिल्टर आप लोग एक स्पेसिफिक पार्ट के ऊपर भी लगा सकते हो, पूरे वीडियो के ऊपर भी लगा सकते हो, मैं भी आपको आगे बताऊंगा। इफेक्ट्स अगेन यहाँ पर जैसे फिल्टर्स होते हैं वैसे ही अगर अलग अलग इफेक्ट्स भी अगर आपको वुड टेक्सचर चाहिए तो you can add this और फिर इमेज के ऊपर यहाँ पर आपके वीडियोस के ऊपर यहाँ पर वुड टेक्सचर आ जाएगा। तो ये रील्स वगैरह में काफ़ी फेमस है, या फिर इसको मतलब बहुत अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो। टेक्सचर, कॉमिक्स, फ्रेम, ये सब यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ऐड टू ट्रैक, ये अभी लोड हो रहा है, लोड होने के बाद ऐड टू ट्रैक हो जाएगा। Let's go here, let's wait for them to load. ये मैं पहली बार अभी कर रहा हूँ, तो पहली बार जब भी आप लोग कोई भी चीज़ यहाँ पे यूज़ करोगे तो यहाँ पे लोडिंग वाला दिख रहा है, ये लोडिंग वाला इसी तरीके से चलेगा क्योंकि ये टाइम लेता है पहली बार कैशे में लोड होने के लिए। नेक्स्ट टाइम से जैसे कि अभी आप लोग देख रहे हो वो थोड़ा जल्दी हो जाता है, बट पहली बार यहाँ पे टाइम लेगा। जैसे यहाँ पर ये वाला हो चुका है तो I can add this और ये इस तरीके से यहाँ पे फ्रेम ऐड हो गया। ये I can click play, तो ये ऐसे आप लोग यहाँ पे फ्रेम को ऐड कर सकते हो। अच्छा फ्रेम कलेक्शन है, I must say that. बहुत सारे इन्होंने यहाँ पे features अच्छे दिए हैं, फ्रेम्स भी यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के दिए हैं and you can really make a professional video out of this online video editor. Then यहाँ पर मास्क है, अगर आपको कुछ चीज़ को मास्क वगैरह करना है तो you can just add a mask like this. मतलब अगर आपको किसी के अंदर दिखाना है वो सर्कल वाला इफेक्ट चाहिए जैसे कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा कोने में, तो उस तरह का यहाँ पर आप लोग मास्क के थ्रू ऐड कर सकते हो। Then colour correction है, if you want to add some simple correct colour corrections तो आप लोग यहाँ पे कर सकते हो, you can just add it here. उसके बाद इस पर डबल क्लिक करोगे तो इसके यहाँ पे कलर करेक्शन वाली सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो ये थी इसकी मेन सेटिंग्स। अब एक और चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि अगर आपको कोई भी एलिमेंट को ऐड, एडिट या कुछ भी उसकी प्रॉपर्टीज़ देखनी है तो आपको उस पर डबल क्लिक करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल ये इमेज है जो मैंने ऐड करी है, मुझे इसको यहाँ पे रिसाइज करना है तो I will click, I will double click this and ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा एंड साइड में इसको यहाँ पे सिलेक्ट भी कर लेगा। तो चाहूँ तो मैं इसको यहाँ से ऐसे ड्रैग कर सकता हूँ, ये आ गया। एंड then इसके बाद अगर आपको यहाँ पर कुछ ब्लेंडिंग मोड, ट्रांसफॉर्म मोड, ये सब अगर आपको चाहिए तो वो you can add it here. अगर आपको यहाँ पे जूम वगैरह ऐड करना है और मतलब साइज़ वगैरह सारी चीज़ें यहाँ से हो सकती है। प्लस जितने भी मैंने अभी आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड कॉलम में इफेक्ट्स, filters वगैरह बताए, you can add it directly from here to the whole image. जैसे अगर मुझे यहाँ पे इफेक्ट चाहिए तो अगेन जैसे मैंने अभी आपको यहाँ पे वुड वाला इफेक्ट बताया था, तो जैसे मैं वुड पे क्लिक करूँगा तो ये पूरी इमेज पे यहाँ पर चला गया। देन मास्टर की को यहाँ पर मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। Animation is good if you want to have some animation for this image. तो जैसे मुझे स्वाइप राइट वाला चाहिए तो इसको ऐसे करके चेक्ड, है ना, फिर यहाँ पर मैं चला जाऊँगा, I will click play and then ये पूरा एनिमेशन यहाँ पर आ गया। इमेज मास्किंग के यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। For example I can click rectangle, तो यहाँ पर इस पर मास्क कर देगा, और रिवर्स मास्किंग, तो यहाँ पर सारा आपको मास्किंग के ऑप्शंस मिल जाएंगे, बैकग्राउंड वगैरह क्या चाहिए। देन यहाँ पर अगेन ये वाला वीडियो है, अगर मुझे इसके ऑप्शंस देखने हैं तो मैं इस पर यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा। ये यहाँ पर इसके सेटिंग्स ओपन हो चुकी है, स्पीड कितनी रखनी है, कैसी रखनी है, filters अगेन इफेक्ट्स वही है सारे, तो ये पूरे उस पर अप्लाई हो जाएंगे। कि मैंने वो टेक्सचर कर दिया तो वो टेक्सचर में पूरे वीडियो पे चला जाएगा। And colour correction, audio, mask सब है। अब एक मास्क को यूज़ करने का एक अच्छा तरीका यही रहता है कि आप लोग यहाँ पे दो लेयर्स को ऐड कर दो, जैसे कि यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ एंड मैं मान लो कि एक मीडिया पे जाता हूँ and I will add this image, this video, ये वीडियो को मैंने ऐड कर दिया है, मुझे इसको मास्क करना है यहाँ पर, तो I will click double click this, इस पर मैं चले जाऊँगा मास्क पे। मास्क मतलब वो सर्कल अगर आपको चाहिए तो आई विल क्लिक एक्लिप्स, ये रहा, एंड then इसको सिलेक्ट करके I will drag this to here, जहाँ पर मेरा फेस है, मैं कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पर कर सकता हूँ, जैसे मास्किंग का मैंने आपको बताया, तो you can do something like this to mask it. ये थे यहाँ पर इसके सारे features एंड सेटिंग्स। और इसके बाद यहाँ पर ऊपर जाओगे तो वॉइस ओवर भी you can record your voice over, तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। Then you can export this video. Export में अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक्सपोर्ट कैसे करना है, जैसे यहाँ पर आप लोग अपना कोई भी नाम डाल सकते हो, you can add demo video export to, output model आपको कैसा चाहिए इस पर ऑल कर देना, and then size level ten eighty P चाहिए कि फोर के भी यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल है, हालांकि मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया है four K on this online video editor, लेकिन टेन एट्टी पी काफ़ी स्मूथली इस पर वर्क किया है। You will need to add a cover, तो जो, जो फ्रेम आपका सिलेक्टेड रहेगा उसका यहाँ पर कवर वो आ जाएगा। तो ये यहाँ पर कवर आ गया है, ये, ये ऐड कवर ये आ चुका है, and then you will need to click export. अब ये एक्सपोर्ट डायरेक्टली यहाँ पर आपको डाउनलोडेबल फॉर्मेट में नहीं मिलेगा, you will need to go back to Illusto, वहाँ पर एक एक्सपोर्ट का सेक्शन है, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। एंड इसमें मुझे एक और बात इसकी अच्छी लगी कि you can create G I F also, जैसे यहाँ पर एक compilation in progress, click to download video, ठीक है, तो जैसे ही यहाँ पर कंपाइल हो जाएगा you can just download it. ये बैकग्राउंड में होता रहेगा, तो you can just go to another screen, आपको स्क्रीन पर रुकने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ही कंपाइल होते रहेगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, कभी कभार लोगों के पास रिसोर्सेज नहीं रहती है अपने लोकल पीसी में कंपाइल करके एक्सपोर्ट करने की, उसमें बहुत टाइम ले लेता है। तो यहाँ पर आपने डाल दिया, वो कंपाइल होता रहेगा, यहाँ you can just go और वो अपना क्लाउड पे कंपाइल हो करके you can, जैसे ही वो कंपाइल हो जाएगा तब आप लोग उसको डाउनलोड कर दो। बेस्ट तरीका है मेरे हिसाब से। इसके बाद जो एक और चीज़ मुझे अच्छी लगी है वो है जी I F. यहाँ से आप लोग जी I F भी बना सकते हो, जैसे कि ये है, तो I can just drag it कि मुझे कौन से सेक्शन के यहाँ पे जी I F चाहिए।
इस तरीके से। तो अगर ये मुझे चाहिए तो इस ये वाले सेक्शन की पर्टिकुलर जी I F बन जाएगी, G I F demo two, then I can click export और इसके यहाँ पे जी I F बन जाएगी। कौन से साइज़ में चाहिए, क्या चाहिए, सब यहाँ से सेट कर सकता हूँ मैं। और इसके बाद यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट्स पे चले जाना है। एक्सपोर्ट्स पे जो भी अभी तक आके आप लोगों ने एक्सपोर्ट्स किए होंगे उसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो ये जैसे मैंने यहाँ पे वीडियो एक्सपोर्ट किया था, अभी आपके सामने तीन मिनट का इसकी साइज़ है one fifty seven M B की। I can click just download और यहाँ पर डाउनलोड इसकी फाइल स्टार्ट हो जाएगी, जो कि कंपेयर टू लोकल अगर मैं यहाँ पर इसको पूरा प्रोसेस करता, एक्सपोर्ट करता तो मुझे ज़्यादा टाइम लगता, लेकिन क्योंकि ये सब ऑनलाइन हो रहा है तो आउट ऑनलाइन में मेरी यहाँ पे रिसोर्सेज कुछ यूज़ ही नहीं हुआ, सब क्लाउड पे हुआ है, सिर्फ मुझे डाउनलोड करना है। So that's a good part actually. अब अगर मैं इसके यहाँ पे कुछ pros के बारे में बात करूँ तो जो इसका वेब बेस्ड इंटरफेस है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। User interface is very good, काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी ईजी टू यूज़ है and it is feature rich. सब है यहाँ पर, टेक्स्ट, ट्रांजिशंस, इफेक्ट्स, filters, ये सब यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। कोई एडिशनल प्लगइन और कोई ओवरहेड नहीं है कि ये इंस्टॉल करो, ये लाइब्रेरी वगैरह यूज़ करो, वो सब कुछ नहीं है। And it is affordable also, dollar twenty nine में अभी आपको Lifetime Deal मिल रही है, तो एट प्रेजेंट तो ये काफ़ी अफोर्डेबल है। कॉन्स के बारे में बात करूँ तो एट प्रेजेंट इसका मोबाइल ऐप अवेलेबल नहीं है, तो ये सिर्फ वेब पे चलेगा, ब्राउज़र पे आपके पीसी पे चल जाएगा। और एक और कॉन ये है कि स्पेस बहुत ज़्यादा ले लेता है आपके सिस्टम पे। कैसे? ये है तो वेबसाइट, लेकिन जो इसमें कुकीज़ वगैरह रहती है वो आपकी ज़्यादा स्पेस ले लेगी यहाँ पर। जैसे मैं अगर यहाँ पे जाऊँ, I go to site settings, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि वन जी बी की यहाँ पे फाइव कुकीज़ है। तो जो भी ये लोड कर रहा था, जो भी मैंने आपको यहाँ पे इफेक्ट्स वगैरह बताए थे, that actually was using my PC to save, ताकि वो नेक्स्ट टाइम से जल्दी सारे वो इफेक्ट्स लोड हो सके, विच इज़ गुड ऑल्सो. लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इस आपकी स्पेस लेगा, कि ऐसा नहीं है कि स्पेस ही नहीं ले रहा है, स्पेस लेगा, रैम उतनी शायद से नहीं यूज़ करे ऑफलाइन जितनी, लेकिन स्पेस तो यहाँ पर ही यूज़ करेगा। तो अभी फ़िलहाल ये one G B and in fact अगर जितने मैं यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें लोड करते जाता तो ये एक्सट्रीम में दो तीन जी बी तक जा सकता है in my opinion. Now coming on to the bottom line, if you are looking for an online editor, I think this is one of the most finest online video editors that I have use. काफ़ी अच्छा है, ईजी टू यूज़ है, स्पीड इसमें मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, लैग्स वगैरह ऐसा कुछ नहीं हुआ है कि लैग हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है क्लाउड पे, एंड then एक कनेक्शन फील नहीं होता है बहुत बार ऑनलाइन वीडियो एडिटर्स में, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऑफलाइन वीडियो एडिटर्स यूज़ करे हैं, प्रीमियर प्रो से आई movies, DaVinci, Final Cut Pro, मैंने सब यूज़ करके देखा है। And I think this is one of the finest video editors available at a affordable price right now. आपको Appsumo पे मिल जाएगा, link is in the description section below. Is it as powerful as Premiere Pro या फिर फाइनल कट प्रो? नहीं, उतना पावरफुल नहीं है अगेन, लेकिन उसकी ऑडियंस भी अलग है, उसका यूज़ केस भी अलग है। ये डिफरेंट यूज़ केस के लिए बनाया गया है। It is targeted more towards beginners या फिर इंटरमीडिएटरीज, उनके लिए ये परफेक्ट ऑप्शन रहेगा इन माई ओपिनियन। लेकिन अगर आपको कुछ ऑफलाइन ही चाहिए तो उसके लिए भी मेरे पास आप लोगों के लिए लिस्ट है, ऑफलाइन वीडियो एडिटर्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे फ्री में, कौन कौन से अच्छे हैं पूरे यहाँ पर मैंने लिस्ट आपको दे के रखी है किसके क्या एडवांटेज है। You can go and check this article out. और अगर आपको ऑनलाइन चाहिए तो Illusto एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है।
Link is in the description section below and that's it for this one. Thank you so much for watching. Video अच्छा लगा हो तो थम्स अप दे देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना for more interesting videos and I will see you guys in the next one. Goodbye.